हेलो प्रेंड्स वेल्कम टू आपकी अपनी रसोई एंड लाइफ स्टाइल जोन आज के मेरे वीडियो का टॉपिक है है एप्पी गड़ेश चेतुर्थी और कुछ महात्पून बाते हैं जैसा कि आप सब जानते हैं कि भात्रफद के महीने में दो प्रमुख तहवार होते हैं जिनमें एक तो जन्मास्टनी है जिसको हम 23 वा 24 अगस्त को मना चुके हैं और जो दूसरा तहवार है वो गड़ेश उस्तव है जिसको कि हम 2 सेप्टेंबर यानि की कल मनाईए और मैं भपा के दिन भपा के भक्त उन्हें ढोल नगाड़े के साथ अपने घर में लाते हैं और मैं आपको ये भी बता दू कि पूजा के दौरान कोई गलती न हो तो कुछ भास बातें जरूर ही जान लेनी चाहिए जो इस प्रकार है गड़ेश जी को घर में इस्थापिक करने से पहले इस बात को जान लेना अती आवश्यक है कि गड़ेश जी की मूर्ती किस दिशा में इस्थापिक करें क्योंकि गलत दिशा में इस्थापिक करने से कुछ गलत प्रवह भी पड़ सकते हैं तो मैं आपको बता दू कि गड़ेश जी की मूर्ती उत्तर पूर्व दिशा म में इसे शुब भी माना गया है इस दिसा में इस्थापित करने के पश्चाथ घर की मंगल कामना की प्रात्ना करनी चाहिए और ये भी ध्यान लखें कि आप जिस गड़ेश जी की मूर्ती या तश्वीर घर में लाएं उसकी सूर बाएं हाथ की और घुमी हुई होनी चाहिए इसके अलावा इस खास बात का भी ध्यान रखें कि गड़ेश जी के हाथों में एक दात अंकुष और मोदप होना चाहिए और दूसरा हाथ बर्दान की मुद्रा में हो इसके अलावा इनकी प्रतिमा में मुशक होना भी बहुत जरूरी होता है तो इन सब बातों का ध्यान रखकर यदि आप गड़ेश जी की मूपी या चित्र को स्थापित करेंगे तो गड़ेश जी प्रसन होकर आपकी सबी मनुकामनाएं पूरी करेंगे और नास्तेवे गणेश जी की प्रतिमा या चित्र को लगाने से घर में आनंद उच्छा और बुलती होती है और वीडियो के अंत में मेरे सभी प्रेंट्स को हैपी गणेश चतुर्थी तो ये मेरा आज का वीडियो गड़े सचतुलपी के कुछ महतपूर बातों के उपर था और अगर हमेशा की तरह मेरा वीडियो पसंद आए हो तो वीडियो को लाइक करिए कमेंट्स करिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना बूर दूम के बगल में बने बैल आइकऊन के बटन को जरूर दबाईए ताकि मेरे नए अपडेट सबसे पहले आप तक पहुचें अगले नए वीडियो के साथ फिर मिलते हैं ओके बाई फ्रेंड्स